हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे आज की इस वीडियो में। अभी आप मेरे फ़ोन में देखें तो मैं एक टेक्स्ट फाइल यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर आप ऊपर नाम भी देख सकते हैं, daily routine dot T X T file का नाम लिखा हुआ है। बट हमारे फ़ोन में ऐसा कोई ऐप नहीं होता जिससे हम टेक्स्ट फाइल क्रिएट कर सकें। तो मेरे फ़ोन में ये मैं कैसे यूज़ कर रहा हूँ ये अभी देखते हैं। सबसे पहले मैं इसे बंद कर देता हूँ। तो टेक्स्ट फाइल क्रिएट करने के लिए मैंने एक ऐप डाउनलोड किया है जिसका नाम है JustNotepad. Notepad हमारे जो फ़ोन में अवेलेबल होता है वहाँ पे हम सिर्फ नोट्स लिख सकते हैं, लेकिन हम उसे as a text file save नहीं कर सकते। आप उसे पीडीएफ में ज़रूर सेव कर पाएंगे। तो टेक्स्ट फाइल आपको क्रिएट करना है तो उसके लिए आप प्ले स्टोर में जाएंगे और यहाँ पर आप टाइप करेंगे JustNotepad. Notepad पे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको ये ऐप मिलेगा, just notepad free simple notepad. आपके फ़ोन में ये इंस्टॉल नहीं होगा तो आपको इंस्टॉल बटन का ऑप्शन दिखेगा। मेरे फ़ोन में ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है इसलिए मुझे यहाँ पर ओपन करने के लिए ऑप्शन आ गया है। तो इसको आप इंस्टॉल कर लेंगे अपने फ़ोन में। इंस्टॉल करने के बाद जब आप इसे ओपन करेंगे आपके फ़ोन में जो भी फाइल्स होंगे वो आपको शो करेगा। तो मेरे फ़ोन में जो भी फाइल्स है इंटरनल मेमोरी में वो मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं। और यहाँ ऊपर देखें तो एक प्लस का साइन दिया हुआ है, तो इस प्लस बटन पे आपको क्लिक करना है और ये आपको दो ऑप्शन देगा कि आपको एक न्यू फाइल क्रिएट करनी है या फिर एक नया फोल्डर क्रिएट करना है। तो अभी हम डायरेक्ट एक न्यू फाइल क्रिएट करके देखते हैं, क्योंकि हम इस वीडियो को देख रहे हैं कि हम टेक्स्ट फाइल को क्रिएट कैसे करते हैं। तो क्रिएट न्यू फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जो भी फाइल के अंदर आप लिखना चाहते हैं आप वो यहाँ पर लिख सकते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ लिखता हूँ I am recording this video about JustNotepad app. तो मैंने ये एक लाइन लिखी है अपनी फाइल में। अब इसे हम टेक्स्ट फाइल में सेव कैसे करेंगे, तो ऊपर आप देखिए यहाँ पर राइट साइड में एक बटन दिया हुआ है जो कि सेव करने के लिए है। तो आपको इस सेव बटन पे क्लिक करना है। अब ये आपको पूछेगा कि आपको किस नाम से सेव करना है, तो आप जिस भी नाम से सेव करना चाहें आप यहाँ पे वो नाम टाइप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ इंट्रोडक्शन एंड इसको ओके पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया, इंट्रोडक्शन डॉट टी एक्स टी। तो ये इस फाइल के नाम से ये इसे सेव करने जा रहा है। इसको कंफर्म करने के लिए ओके करेंगे और ऊपर देखिए फाइल का नाम जो है दिख रहा है इंट्रोडक्शन डॉट टी एक्स टी। और अब आप इसे क्लोज कर सकते हैं। तो ऊपर राइट साइड में जो ये तीन डॉट्स दिए हुए हैं इस पर आप टैप कीजिए। सेव एज का भी ऑप्शन है यहाँ पे, सेव एंड क्लोज का भी ऑप्शन है, क्लोज विदाउट सेविंग का भी ऑप्शन है। तो अगर आप इसे किसी और नाम से सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सेव एज करेंगे और आपको न्यू फाइल का नाम देना पड़ेगा। तो सेम कंटेंट जो है नए नाम से सेव हो जाएगा। और अगर आप इसे, आपने जो कुछ भी लिखा हुआ है आप सिर्फ इसको सेव करना चाहते हैं और बंद करना चाहते हैं तो सेव एंड क्लोज पे क्लिक करेंगे। अगर आप इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करना चाहते तो आप सिर्फ क्लोज विदाउट सेविंग करेंगे। तो अभी हम इसे सेव एंड क्लोज कर देते हैं। तो हमारी फ़ाइल जो है बन गई है। अब हम इसे चेक करते हैं ओपन करके कि ये कैसे ओपन हो रहा है। तो इंटरनल स्टोरेज में ही है हम और नीचे देखिए यहाँ पर introduction dot T X T नाम का फाइल दिख रहा है। तो आपको सिर्फ इस पर टैप करना है और आप देख सकते हैं कि ये इस ऐप में परफेक्टली ओपन हो गया है। और आप इस फाइल को जो है अपने कंप्यूटर में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर ईमेल के थ्रू भी भेज सकते हैं। सो इस तरह से आप इस सिंपल ऐप जो है JustNotepad, इसकी हेल्प से अपने फ़ोन के ही अंदर आप टेक्स्ट फाइल क्रिएट कर सकते हैं, जिसको आप बाद में किसी को ईमेल भी कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप में ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।